नमस्कार दोस्तों, मैं मीनाक्षी अपनी आज की इस वीडियो में लेके आई हूँ ये डिज़ाइन। यह है इसका फ्रंट पार्ट, आगे का हिस्सा, और यह है इसका बैक पार्ट, पीछे का हिस्सा। ये जो डिज़ाइन है टोटल चार सिलाई का डिज़ाइन है और इसके लिए हमें छः के मल्टीपल में फंदों की ज़रूरत होगी। तीन फंदे एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और चार होंगे हमारे इसमें एच स्टिच, दो दो एच स्टिच दोनों तरफ। आज का जो डिज़ाइन है वो हम डालेंगे 19 फंदों के साथ। छः के मल्टीपल में 12 फंदे, तीन फंदे एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए 15 फंदे और चार फंदे होंगे हमारे इसमें एच स्टिच। ये मैंने अपनी सिलाई में 19 फंदे डाल रखे हैं और हम अपनी बुनाई के सीधी तरफ हैं। तो अभी हम अपना डिज़ाइन जो है उसको शुरू करते हैं। पहली सिलाई और दूसरी सिलाई, ये दोनों सिलाई हमारी बेस रो है, इनको हमने दोहराना नहीं है। पहली सिलाई, पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना, ये दोनों हमारे एच स्टिच हैं, हर सीधी सिलाई में इसी तरह से बुने जाएंगे। उसके बाद ऊन को अपनी तरफ किया, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, तीन फंदे उल्टे, उनको पीछे किया, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन, उनको अपनी तरफ किया, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, उनको पीछे किया, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन, उनको अपनी तरफ किया, तीन फंदे उल्टे और लास्ट में दोनों एच स्टिच सीधे। अब यहाँ पे हमने एच स्टिच के साथ हमने जब ये बुनना शुरू किया था तो तीन फंदे उल्टे थे, तो लास्ट में भी हमारे एच स्टिच के से पहले जो होंगे तीन फंदे उल्टे होंगे। अब आगे हम अपनी उल्टी सिलाई पे पहला फंदा एच स्टिच बिना बुने उतारा, दूसरा एच स्टिच उल्टा बुना। इसके बाद हमने तीन फंदे सीधे बुनने हैं, एक, दो और ये तीन। ये पिछली सिलाई में हमारे फंदे हमने उल्टे बुने थे तो इस सिलाई में हमने इनको सीधा बुना। अब यहाँ पे ये हैं हमारे तीन फंदे जो हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं, सीधी तरफ से हमने इनको सीधा बुना था तो यहाँ पे ये तीन फंदे उल्टे हैं। इनमें से पहले फंदे को हमने उल्टा बुनना है, उनको अपनी तरफ करके पहला फंदा उल्टा बुनेंगे। दूसरे फंदे को जब हमने उल्टा बुनना है तो हम अपनी ऊन को सिलाई के ऊपर दो बार लपेटेंगे। ये हो गया एक बार और ये हो गया दूसरी बार। दो बार ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा और ये तीसरा फंदा है, ये उल्टा बुना जाएगा। ऊन को पीछे किया, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन।
उनको अपनी तरफ़ किया। ये तीनों फंदे यहाँ पे हमें उल्टे नज़र आ रहे हैं। सीधी तरफ़ से हमने इन तीन फंदों को सीधा बुना था। तो पहला फंदा हमने उल्टा बुनना है, दूसरा फंदा उल्टा बुनना है तो उनको हम दो बार लपेटेंगे इस तरह से। तीसरा फंदा हमारा सिंपल ही उल्टा बुना जाएगा। ऊन को पीछे किया, तीन फंदे सीधे बुने, एक, दो और ये तीन। ऊन को अपनी तरफ़ किया, दो फंदे उल्टे। ये होगी हमारी पहली दो बेस रो। हमने इन दोनों सिलाई को दोहराना नहीं है। अब यहाँ से हम अपने पैटर्न की पहली सिलाई शुरू करेंगे। हम अपने पैटर्न की चार सिलाई जो है वो डालेंगे क्योंकि ये पैटर्न चार सिलाई का है। आ, वैसे ये दो सिलाई का पैटर्न है लेकिन ये अल्टरनेटिवली चेंज होता है तो चार सिलाई के बाद जो है पहली सिलाई दोबारा आएगी पैटर्न की, तो इसलिए हम इसको चार सिलाई का पैटर्न बोल रहे हैं। पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना। अब यहाँ पे हमारे ये जो तीन फंदे हैं, इन तीन फंदों को हमने सीधा बुनना है। एक, दो और ये तीन। और जिन फंदों में से हमने एक फंदा दो बार ऊन लपेट के बनाया था और दो फंदे हमने सिंपली उल्टे बुने थे, उन फंदों में से जो पहला फंदा है उसको हमने उल्टा बुनना है। ऊन को पीछे किया, इस फंदे को खोलना है लेकिन इसको बुनना नहीं है, इसको स्लिप करना है बिना बुने। ऊन को अपनी तरफ़ किया, ये फंदा उल्टा बुना। मतलब कि ये जो तीन फंदे थे जिनमें से हमने ये दो वाले, ये दो फंदे दोनों साइड वाले उल्टे बुने थे, बीच वाले फंदे को ऊन दो बार लपेट के बनाया था। उन तीन फंदों को जब भी हमने सीधी सिलाई में बुनना है, चाहे वो यहाँ पे हो चाहे यहाँ पे हो, उनमें से पहला फंदा उल्टा बुना जाएगा, दूसरा फंदा जो है उसको खोल के बिना बुने उतारा जाएगा और तीसरे फंदे को हमने उल्टा बुनना है। उसके बाद तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। उनको अपनी तरफ़ किया, एक फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, इस फंदे को हमने खोल लेना है और बिना बुने उतारना है। उनको अपनी तरफ़ किया, एक फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। दोनों एच स्टिच सीधे बुने जाएँगे। ये है हमारे पैटर्न की पहली सिलाई। अब आगे हम अपने पैटर्न की दूसरी सिलाई पे, जो कि उल्टी तरफ़ है। अब यहाँ पे हमने जो हमारे तीन फंदे हैं, यहाँ पे जो हमें आ, सीधी तरफ़ से हमने इनको सीधा बुना था और इस तरफ़ आके हमारे ये तीनों फंदे यहाँ उल्टे दिखाई देते हैं। तो इन तीनों फंदों को हमने वैसे ही बुनना है जिस तरह से हमने पिछली सिलाई में तीन फंदे उल्टे बुने थे। पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा उल्टा बुना। अब ये जो तीन फंदे हैं इनमें से पहला फंदा सिंपली उल्टा बुना। दूसरे फंदे को हम ऊन दो बार लपेट के बनाएँगे, एक बार और ये दूसरी बार। तीसरा फंदा वैसे ही बुना जाएगा, सिंपली उल्टा। अब ये वाले जो फंदे हैं, इनमें से हमने सीधी सिलाई में इसको उल्टा बुना था, यहाँ पे इस फंदे को बिना बुने उतारा था और इस फंदे को हमने उल्टा बुना था। अब सीधी सिलाई में हमने क्या करना है, ऊन को पीछे किया, एक फंदा सीधा बुना और ये बीच का फंदा जिसको हम बिना बुने उतार रहे थे उसको हमने बिना बुने ही उतारना है, लेकिन ऊन हम अपनी तरफ करेंगे। इस फंदे को बिना बुने उतारा, ऊन को पीछे किया, एक फंदा सीधा बुना, ऊन को अपनी तरफ किया। अब यहाँ पे हमें दिख रहे हैं कि ये तीनों फंदे यहाँ पे उल्टे दिखाई दे रहे हैं, तो इसमें से पहला फंदा उल्टा बुना, दूसरे फंदे को जब हमने उल्टा बुनना है तो सिलाई को दो बार लपेटना है, ऊन को दो बार सिलाई पे लपेटना है और ये फंदा हमारा उल्टा बुना जाएगा। अब ये तीन फंदे हैं, इनमें से पहला फंदा सीधा बुना, ऊन को अपनी तरफ किया, जिस फंदे को पिछली बार हमने बिना बुने उतारा था इस बार भी उसको बिना बुने उतारना है। और इसके दोनों फंदे जो दोनों साइडों के फंदे हैं, पहला और दूसरा, मतलब कि ये बीच वाला फंदा है, ये फंदा और ये फंदा दोनों को हमने उल्टी सिलाई में सीधा बुनना है, चाहे वो यहाँ है चाहे वो दूसरी जगह पे है। उनको पीछे किया, एक फंदा सीधा बुना, उनको अपनी तरफ किया, पहला फंदा उल्टा बुना, दूसरा फंदा दो बार ऊन लपेट के बनाया और इस फंदे को हमने सिंपली उल्टा बुनना है। दोनों फंदे हमारे जो एच स्टिच हैं वो उल्टे बुने जाएँगे। तो ये होगी हमारे पैटर्न की दूसरी सिलाई। अब आगे हम अपने पैटर्न की तीसरी सिलाई पे, अब यहाँ पे हमने पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना, ये एच स्टिच है, इसी तरह से बुने जाएँगे हर सीधी सिलाई में। अब यहाँ पे ये वाला जो फंदा है हमने दो बार ऊन लपेट के बनाया था, ऊन को अपनी तरफ किया, एक फंदा उल्टा बुना, ऊन को पीछे किया, इस फंदे को बिना बुने उतारा, ऊन को अपनी तरफ किया और ये फंदा हमारा उल्टा बुना जाएगा। ऊन को पीछे किया। अब ये जो तीन फंदे हैं इस फंदे को हमने दो बार बिना बुने उतारा। एक बार हमने जो पहली हमारी उल्टी सिलाई थी उसमें हमने इसको दो बार लपेटा था उनको, सीधी सिलाई में इसको बिना बुने उतारा, उल्टी सिलाई में भी इसको बिना बुने उतारा। अब यहाँ पे हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो और ये तीन, तीन फंदे सीधे, उनको अपनी तरफ किया, एक फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, इस फंदे को बिना बुने उतारा, इसको खोला भी और बिना बुने उतारा, उनको अपनी तरफ़ किया, एक फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। उनको अपनी तरफ़ किया, एक फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, एक फंदा सीधा, उनको अपनी तरफ़ किया, एक फंदा उल्टा और दोनों एच स्टिच सीधे। तो ये होगी हमारे पैटर्न की तीसरी सिलाई। अब आगे हम अपने पैटर्न की चौथी सिलाई पे, पिछली बार जब हमने अपना डिज़ाइन डाला था तो ये एच स्टिच के साथ ये जो तीन फंदे थे, इनमें से हमने पहले फंदे को उल्टा बुना, दूसरे फंदे को दो बार ऊन लपेट के बनाया। अब इस बार जब हम इसको ये जो ऊन लपेट के जो बीच वाला फंदा हमने बनाना है, वो हम इन तीन फंदों के साथ बनाएँगे। मतलब कि हर उल्टी सिलाई में जहाँ पे ये तीन फंदे होंगे, वहाँ पे पहला फंदा बिना बुने उतार, पहला फंदा उल्टा बुनेंगे, लास्ट वाला फंदा भी हम उल्टा बुनेंगे और बीच वाले फंदे को हमने ऊन दो बार लपेट के बनाना है। चाहे ये तीन फंदे यहाँ पे हों, चाहे ये तीन फंदे यहाँ पे हों। तो यहाँ पे अब उल्टी सिलाई में पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा उल्टा बुना, दोनों एच स्टिच हैं। अब इसके बाद ऊन को पीछे किया और ये तीन फंदे जो होंगे हमारे, इसमें से पहला फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन को अपनी तरफ़ किया, दूसरा फंदा हमारा जो है वो बिना बुने उतारा जाएगा, ऊन को पीछे किया, एक फंदा सीधा, ऊन को अपनी तरफ़ किया, पहला फंदा सिंपली ही उल्टा बुना, दूसरे फंदे को ऊन दो बार लपेट के बनाया, तीसरा फंदा सिंपली उल्टा बुना, ऊन को पीछे किया, पहला फंदा सीधा, ऊन को अपनी तरफ़ किया, इस फंदे को बिना बुने उतारा, उनको पीछे किया, एक फंदा सीधा, उनको अपनी तरफ़ किया। अब ये तीन फंदे फिर आगे हमारे उल्टे, पहला फंदा उल्टा बुना, दूसरे फंदे को उल्टा बुनना है तो हम उनको दो बार लपेटेंगे। ये वाला फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, एक फंदा सीधा, उनको अपनी तरफ़ किया, एक फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, एक फंदा सीधा और अपनी तरफ़ उनको किया और दो फंदे उल्टे। तो ये चार सिलाई जो हैं इनको हमने बार बार दोहराना है। अब उल्टी सिलाई में आ, अब ये जो आ, बीच में हम ऊन को डबल करके बना रहे हैं, इसमें एक बार ये यहाँ पे आएगा, दूसरी बार इन तीन फंदों पे आएगा। इसी तरह से सीधी तरफ़ में अब यहाँ पे ये जो हमने ऊन दो बार लपेट के फंदा बनाया है, चाहे वो यहाँ पे हो, चाहे वो यहाँ पे हो, सीधी सिलाई में इसको खोलेंगे भी और इसके दोनों तरफ़ के फंदों को हमने उल्टा बुनना है और उल्टी सिलाई में ये दोनों फंदे सीधे बुने जाएँगे। और बीच वाले जो फंदे हैं जिनको हमने ये जो हमारा फंदा है जिसको हमने दो बार हम इसको बिना बुने उतार चुके हैं, एक बार सीधी सिलाई में और एक बार उल्टी सिलाई में, और उससे अगली सिलाई में हमने इस फंदे को बिल्कुल सीधा बुनना है, मतलब कि तीनों फंदे हमारे सीधे बुने जाएँगे। तो इसी तरह से ये चार सिलाई को दोहराते हुए हम अपना पैटर्न पूरा करेंगे। पहली दो सिलाई हमारी बेस रो है, उसको हम नहीं दोहराएँगे। बाद की जो चार सिलाई है उनको हम बार बार दोहरा के अपना पैटर्न को पूरा करेंगे।